Radhe Radhe. सब्सक्राइब कीजिए सुनीता खोखर चैनल को, बेल आइकन दबाइए, कान्हा जी की वीडियो की नोटिफिकेशन पाइए।
Radhey Radhey, Sunita knitting में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम फर्स्ट पार्ट सीखने वाले हैं लेडीज़ जैकेट का, जिसमें कि ये मैंने पीछे का हिस्सा बना चुकी हूँ। इसमें मैंने बॉर्डर बनाया है और जो डिज़ाइन बनाकर मुड्ढे की घटाई तक मैं बना चुकी हूँ। तो ये मैं इस डिज़ाइन को आपको बनाना सिखाऊंगी और ये मैंने कैसे बनाया और कितने फंदों से बनाया, ये सब मैं इस पार्ट्स में तुम्हें सिखाने वाली हूँ। ठीक है, तो इसमें ये जो डिज़ाइनर फंदे ये मैंने डालना सिखा चुकी हूँ, तो मैं उसका लिंक इसी डिस्क्रिप्शन के नीचे, मतलब कि वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे डाल दूँगी, आप वहाँ से देख सकते हैं। और इसमें मैंने दो सीधे दो उल्टे का बॉर्डर बनाया है और पीछे का ये हिस्सा है जिसमें मैंने 120 फंदे डाले हैं। तो ये लार्ज साइज़ का हम बना रहे हैं, अगर आपको मीडियम साइज़ का बनाना है तो आप इसमें 110 फंदे डाल सकते हैं। और ये जो डिज़ाइन है ये देखिए बहुत ही प्यारा सा है, बिल्कुल रेडीमेड लुक देता है, देखिए आप। और बनाने में आसान है, बस थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा। और जब शुरू में थोड़ा सा आपको हो सकता है दिक्कत हो, फिर उसके बाद एक बार जब सेट हो जाता है डिज़ाइन तो आपका बहुत ही बनाने में भी मज़ा आता है और ये जल्दी जल्दी बन भी जाता है। तो बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन है। और ये जो डिज़ाइन है हमारा बारह बारह फंदों के हिसाब से, यानी कि बारह प्लस बारह प्लस बारह, और उसके अलावा हमने तीन एक्स्ट्रा फंदे लिए हैं। ठीक है, तो इस तरीके से ये मैंने बनाया है। तो मैं पहले इसका मैं आपको ये दो सीधे दो उल्टे तो आप बॉर्डर बनाना जानते ही होंगे, फिर भी मैं जब आगे के पार्ट सिखाऊंगी फ्रंट के दोनों, तो आपको सारा ये बॉर्डर से लेके मैं पूरा बनाना सिखाऊंगी। आज हम सबसे पहले ये डिज़ाइन सीख लेते हैं, क्योंकि डिज़ाइन ही सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज के पार्ट्स में हम डिज़ाइन सीखेंगे और फिर मैं आपको बताऊंगी बॉर्डर फंदे भी डालना पहले सिखा चुकी हूँ जैसे मैंने बताया, फिर भी हम सीधा नीचे से शुरू करेंगे और साइड की बटन पट्टी वगैरह जब बनाएंगे तब इसमें डिज़ाइन भी हमारा आ जाएगा, तो आपको फिर से सीखने को मिल जाएगा। तो आज हम सिर्फ डिज़ाइन सीखते हैं। तो ये देखिए हमने इस तरीके से एक ऊन लिया है, ये मतलब कि दस नंबर पे हम इसको बनाने वाले हैं। हमने इसमें बॉर्डर हो या ऊपर ऊपर तक हमने सारा एक ही सिलाई से बनाया है। दस नंबर सिलाई से हम इसे बनाने वाले हैं पूरे स्वेटर को। ये नहीं कि हम बॉर्डर में दूसरा लगा रहे हैं, बॉर्डर से लेके नीचे से लेके ऊपर तक हम दस नंबर पर इसको बनाएंगे। और ये मैंने अभी ऊन मैंने जो लिया हुआ है ये तीन सौ ग्राम ऊन मैंने लिया हुआ है, देखते हैं कितना लगता है वो बाद में मैं बताऊंगी। ठीक है, तो हम इस डिज़ाइन को जैसे मैंने बताया कि बारह प्लस बारह के हिसाब से ही बनेगा, तो मैं इसमें फंदे डाल लेती हूँ।
तो ये देखिए हमने सत्ताईस फंदे डाले हैं। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, ठीक है? बारह का एक डिज़ाइन, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह बारह प्लस बारह चौबीस और तीन फंदे हमें एक्स्ट्रा लेने। ऐसे जैसे एक सौ बीस फंदे हैं हमारे तो तीन फंदे हमने इसमें एक्स्ट्रा जो लेने थे वो बढ़ा दिए। बारह प्लस बारह के हिसाब से हमारा चल के तीन फंदे हमने इसमें एक्स्ट्रा, जितने भी आप फंदे डालते हो, चाहे छोटा स्वेटर हो बड़ा स्वेटर हो, आपको बारह प्लस के हिसाब से डालना है और उसके अलावा तीन आपको एक्स्ट्रा फंदे डालने हैं। बस आपको इतना ध्यान रखना है। तो जैसे कि मैंने इसमें दो सीधे दो उल्टे का बॉर्डर बनाया है, तो मैं पूरा बॉर्डर तो नहीं बनाऊंगी। ये मेरी फर्स्ट रो है, यानी कि बॉर्डर हम इसमें दो सीधे दो उल्टे बना लेते हैं जैसे, और पीछे की उल्टी सिलाई हम बनाएंगे, उसके बाद सीधी तरफ हमारा डिज़ाइन डलेगा। तो ये जैसे हमारी सीधी साइड की सिलाई है, तो मैं यहाँ पर इस तरीके से एक दो, मान लीजिए आप एक सीधा एक उल्टा का भी बॉर्डर बना सकते हो, जो भी आपको बॉर्डर बनाना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक दो सीधे बनाए, दो उल्टे, इस तरीके से मैं बॉर्डर बनाऊंगी। दो उल्टे, उनको पीछे किया, एक सीधा, फिर दूसरा सीधा, दो सीधे, उनको आगे किया, दो उल्टे, एक और ये दो, फिर उनको पीछे किया, एक दो सीधे, फिर उनको आगे किया और दो उल्टे। इस तरीके से दो उल्टे दो सीधे का आपको बॉर्डर बनाना है। चाहे आप एक सीधा एक उल्टे का भी बॉर्डर बना सकते हो। और डिज़ाइन बना बनाने के लिए हमें उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बनानी पड़ेगी, फिर हम सीधी सिलाई से डिज़ाइन शुरू करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हम बॉर्डर बना रहे हैं सबसे पहले, और मैंने सिंपल फंदे डाले हैं और डिज़ाइनर फंदों का आपको लिंक मिल जाएगा, आप बनाना सीख लीजिएगा। तो देखिए हमारे हमने तीन फंदे एक्स्ट्रा लगाए हैं, तो ये बॉर्डर में हमारा लास्ट में एक फंदा आ रहा है, ठीक है। लेकिन वो हमने बॉर्डर में ऊपर की तरफ तीन फंदे बढ़ाए हैं, नीचे 120, तो उससे हमारे दो सीधे दो उल्टे आ रहे हैं, ठीक है ना। अब ये उल्टी सिलाई है, तो बॉर्डर पर जब बनाते हैं तो जो सीधा फंदा होता है उसे सीधा बनाते हैं। जैसे ये दो उल्टे हैं तो उनको आगे करेंगे, दो उल्टे बना लेंगे। जो जैसा दिखता है उसे वैसे बनाते हैं। ये दो सीधे हैं तो इसे दो सीधे बना लेंगे। इस तरीके से हमारा दो सीधे दो उल्टे का बॉर्डर बनता है, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा बॉर्डर बना लेती हूँ जिससे आपको और भी अच्छे से समझ में आ जाए। तो देखिए इस तरीके से हमने छोटा सा तीन लाइनों का बॉर्डर बना लिया है। तो ये दो सीधे और ये लास्ट में एक उल्टा आ रहा है हमारा भी, ठीक है। तो जैसे ये बॉर्डर बना लिया, सीधी साइड से हमने बना लिया। अब ये हमारी उल्टी साइड है, ठीक है, जब हम बॉर्डर बना लेंगे तो जो उल्टी साइड होएगी वहाँ पर हम पूरी सिलाई उल्टी बनाएंगे। तो ये उल्टी साइड है, यहाँ पर पहला फंदा बिना बुना लिया और इस तरीके से बुनना चाहें तो आप बुन सकते हो। पूरी सिलाई हम उल्टा बना देंगे जब हमारा बॉर्डर पूरा हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा हमने बॉर्डर बना लिया, सिर्फ आपको ये सैंपल है इसलिए मैंने ऐसे बनाया है। तो अब हम मैं उल्टी तरफ से पूरी सिलाई उल्टी बना लूँगी और फिर सीधी तरफ से हमारा जो है डिज़ाइन शुरू होगा। तो देखिए हमने उल्टी सिलाई पूरी बना ली है, अब हमारा डिज़ाइन शुरू होएगा। ठीक है, जैसे मैं यहाँ पर बनाऊंगी ऐसे ऐसे जितने भी आपके फंदे होंगे उसी तरह आपका बनता चला जाएगा। ठीक है, सबसे पहले हम पहला फंदा आप बुनना चाहें तो बुन सकते हो, नहीं तो बिना बुना इस तरीके से ले लीजिएगा। एक फंदा हो गया, दो, तीन, चार और ये पाँच, पाँच फंदे हम उल्टे लेंगे। तो देखिए हमने पांच फंदे उल्टे लिए। अब आपको ये देखिए जाली वाला डिज़ाइन है, आपने देखा होगा ये हमारा जाली वाला डिज़ाइन है। जाली का मतलब ये होता है कि हमारे फंदे बढ़ते हैं, तो जो फंदे हमारे बढ़ेंगे वो हमारे घटेंगे भी, तभी हमारे फंदे उतने रहेंगे, नहीं तो हमारे गलती से भी अगर हमने फंदा नहीं घटाया तो हमारे फंदे बढ़ जाएंगे। तो इस चीज़ का बस आपको ध्यान रखना है। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच फंदे हमने जो है इस तरीके से उल्टे बनाए हैं। अब यहाँ पर उनको पीछे करेंगे और ये देखिए एक और ये दो, दो फंदों का हम एक करेंगे। पांच फंदे लिए, ये शुरुआत है, हम जब डिज़ाइन की शुरुआत कर रहे हैं तो ये पांच फंदे उल्टे जब भी आप बॉर्डर बनाने के बाद बनाएंगे, जब भी आपको ऐसे करना उसके बाद तो आपका बस नॉर्मल बनेगा, जब आप बनाएंगे तो आपको अच्छा लगेगा बनाना भी। ठीक है, तो पांच फंदे उल्टे, फिर एक और ये दो, यहाँ से ऐसे दो नहीं लेने आपको, यहाँ से ऐसे दो लेने। तो आप इस तरीके से थोड़ा सा इसे लूज़ कर लीजिए अगर आपको दिक्कत होती है। फिर आप यहाँ से पीछे से ऐसे सिलाई लेंगे, दो फंदे इस तरीके से आपको सीधे बनाने। तो यहाँ पर हो गया आपका एक फंदा कम, ये इधर चला गया। तो ऐसे हमें उनको आगे करना है, ऐसे दो का एक किया, फिर उनको आगे करके यहाँ जाली डलेगी और यहाँ हम एक फंदा सीधा बुनेंगे। ये हमने ये देखिए चला गया ना जाली के लिए, एक फंदा सीधा हो गया। तो यहाँ पर हमारा एक फंदा कम हुआ था और यहाँ पर एक फंदा बढ़ गया, तो फंदे बराबर हो गए। फिर उनको आगे करना है, फिर यहाँ दो का एक करना है, क्योंकि यहाँ आ गया तो एक जाली और डलेगी, यहाँ फंदा बढ़ जाएगा और यहाँ फंदा घट जाएगा। तो यहाँ पर क्या करना है आपको, अभी मैंने इस तरीके से लिया था, अब हमें ये जो फंदा है इसे ऐसे उतार लेना है और फिर इस तरीके से पलट के डाल देना है।
ठीक है, ये हमारा ऐसे था ना, इसको ऐसे उठाया और ऐसे पलट दिया इस तरीके से। तो ये जो हमारी चेन स्टिच है वो इस तरीके से आ जाएगी। ऊन हमने आगे किया और एक और ये दो, इस तरीके से दो फंदों को हम ऐसे सीधा पीछे की तरफ बुन देंगे। यहाँ पर दो का एक हो गया। तो यहाँ आप देखेंगे एक जाली इधर आ गई, एक जाली इधर आ गई, बीच में हमारा एक फंदा सीधा बना है। ठीक है, फिर उनको आगे करेंगे। यहाँ पर हमने पांच फंदे बुने थे, अब यहाँ पर हमारे सात फंदे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। सात फंदे बनाने के बाद में फिर से यहाँ पर सेम हमने यहाँ पर रिपीट करना है। उनको पीछे किया, दो फंदे इस तरीके से, एक और ये दो। पहले हमने ऐसे लेना है, दो का एक कर दिया, फंदा कम हो गया, उनको आगे करेंगे, एक फंदा हम सीधा बनाएंगे, फिर उनको आगे करेंगे और यहाँ पर फंदा पलट देंगे, इस तरीके से कर देंगे और एक और ये दो का एक, पीछे की तरफ से ऐसे दो का एक कर दिया। तो सेम डिज़ाइन हमने यहाँ पर बनाया। अब यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच फंदे हमारे बचे हैं, जैसे कि हमने शुरू किया था। उनको आगे करेंगे और पांच फंदे, एक, दो, तीन, चार और ये पांच फंदे उल्टे बना लेंगे। लेकिन अगर आपके फंदे ज़्यादा हैं तो इसी तरीके से आपको सात फंदे लेने पड़ेंगे, फिर सात सात, इसी तरीके से आपका चलता जाएगा। जैसा कि मेरे स्वेटर में आप देख सकते हो, यहाँ पर मैंने पाँच लिए, यहाँ पर देखिए सात हैं, यहाँ पर भी सात हैं, यहाँ पर सात हैं। और जब हमारे ज़्यादा फंदे हैं इस तरीके करते करते यहाँ पर हमारे पाँच फंदे हैं, तो यहाँ पर हमारे पाँच फंदे आए हैं। उल्टी सिलाई में जो जैसा फंदा है वैसा ही आपको बनाना है। तो ये देखिए पांच फंदे हमने यहाँ पर उल्टे बनाए, तो यहाँ पर हमारे सीधे आ रहे हैं, तो इनको सीधा बना लेंगे। पहला फंदा बिना बना लिया, एक, दो गए, तीन, चार और ये पाँच, पाँच फंदे सीधे हैं। और यहाँ पर हमारी जाली है और ये जाली हमने सीधे फंदे बनाए थे तो ये हमारे उल्टे हैं। उनको आगे किया, एक, और ये देखिए जाली वाला आ गया ना, इसे भी उल्टा बना लिया। ये सेंटर में जो बनाया था हमने, और ये दूसरी जाली आ गई, और ये तो ये फंदे हमारे देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच उल्टे थे और ये एक, दो, तीन, चार, पाँच ही हमारे यहाँ पर उल्टे आए हैं। जो यहाँ से उल्टे थे वो यहाँ सीधे आए हैं और जहाँ सीधे थे ये उल्टे हैं। तो ये पांच फंदे, ये पांच फंदे, ये इस तरीके से हमारा। अब देखिए ये फिर उनको पीछे करेंगे, सात फंदे बीच में हमारे सीधे दिख रहे हैं, जो जैसा दिख रहा है आपको वैसे ही बनाना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। सात फंदे हमारे सीधे बने हैं। अभी देखिए उनको आगे करेंगे, ये पांच फंदे हमारे उल्टे हैं, ये देखिए अलग से दिखाई देंगे आपको। एक ये जाली वाला आ गया, फिर ये आ गया सेंटर वाला, फिर दूसरी जाली आ गई, और फिर ये जो हमने सीधे फंदे दो के थे, इसी तरह हमारे पांच आ गए। लास्ट में हमारे फंदे पांच हैं जो सीधे हैं, क्योंकि हमारे इधर से उल्टे थे, यहाँ से सीधे। बस शुरू में आपको ये थोड़ा सा ध्यान रखना है, फिर तो दिखाई देने लग जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। तो ये हमारी डिज़ाइन की दो लाइनें बन गई हैं, यानी कि फर्स्ट सेकंड रो बन के तैयार हो गई है इस तरीके से। अब हम थर्ड में, इसमें हर एक लाइन में आपका थोड़ा थोड़ा चेंज होएगा। तो देखिए उल्टी सिलाई हो गई। अब हमारी तीसरी सिलाई आ रही है डिज़ाइन की, और ये देखिए दो जाली ऐसे आई है हमारी, दो जाली यहाँ पर ऐसे ही, और डिज़ाइन हमारा इस तरीके से ये एक दो तीन चार, चार जाली तक ही हमारा डिज़ाइन ऐसे चलेगा, और बीच में से फिर इसे शुरू हो जाएगी। इस तरीके से हमारी पत्तियाँ जो है शुरू होती जाएंगी। हमने यहाँ पर पांच फंदे लिए थे, अब हम लेंगे चार, एक फंदा हमारा कम हो जाएगा, एक दो तीन और ये चार, चार फंदे हमने ले लिए। अब ये हमारे बचे हैं दो फ-, एक फंदा जो उल्टा है इसे हम ये देखिए सीधी जो हमने इस तरीके से घटाया था, दो का एक किया था, तो ये हमारा चेन स्टिच इस तरफ आ रही है, तो एक और ये दो, इन दो को हम इस तरीके से जैसे पहले किया था ऐसे है, ये हमें इस तरीके से फर्स्ट टाइम ऐसे करना होता है, सेकंड टाइम ऐसे करना पड़ता है, यानी कि एक इधर और एक इधर इस तरीके से जाएगा। तो उनको हमने पीछे कर लेना है चार फंदे बुनने के बाद, और ये दो का एक कर लेना है इस तरीके से, ठीक है। ये देखिए इस चला गया ना इधर। फिर उनको आगे करना है क्योंकि यहाँ पर जाली है और अब दूसरी जाली हमारी जाएगी। तो आप देखेंगे यहाँ पर एक दो तीन फंदे हो गए हमारा। पहले हमने एक बनाया था, अब हम तीन बनाएंगे। उनको आगे किया, एक दो और ये तीन, क्योंकि एक फंदा बनाया था, एक जाली इधर एक जाली इधर, तो तीन फंदे हो गए। फिर उनको आगे करेंगे और ये देखिए चेन स्टिच हमारी इधर को जा रही है, तो फिर से पहले की तरह फंदा निकालेंगे पहले सिलाई से और फिर इस तरीके से डाल देंगे जिससे हमारी चेन सीधी जाए। और एक और ये दो, सात वाला उल्टा फंदा इस तरीके से घटा देंगे, दो का एक कर देंगे। और यहाँ पर हमने उनको आगे किया था तो यहाँ हमारी जाली आ गई, एक यहाँ और एक फंदा यहाँ घट गया, एक यहाँ। तो आपको दिख रहा होगा डिज़ाइन हमारा धीरे धीरे। फिर उनको यहाँ आगे करेंगे, यहाँ हमारे सात फंदे थे, एक उल्टा यहाँ चला गया, एक यहाँ, तो यहाँ बीच में हमारे पांच फंदे, ठीक है। जैसे यहाँ चार, एक इधर चला गया था, यहाँ पर उल्टे एक दो, तीन, चार और ये पाँच। पहले सात बुने थे, अब हमने पाँच फंदे बुने हैं, ठीक है। एक, दो, तीन, चार, पाँच। और क्योंकि ये उल्टा फंदा जो है, ये जो हमारी चेन स्टिच है, इस तरीके से ये इधर की तरफ फिर से घट जाएगा। घटाने के बाद में हम उनको आगे करेंगे, क्योंकि हमने यहाँ सेंटर में डालनी है जाली। ये हो गया आगे, और तीन फंदे बुनेंगे, एक, दो और ये तीन। एक से तीन हो गए, जैसे मैंने यहाँ पर रिपीट करना से फिर उनको आगे करेंगे। अब ये चेन स्टिच इधर जा रही तो यहाँ से उठा के फिर पलट देंगे और यहाँ पर एक और ये दो का फंद इस तरीके से एक कर देंगे। यहाँ पर बचे चार, जैसे चार यहाँ पर धीरे धीरे ये फंदे हमारे कम हो जाएंगे। चार फंदे हमारे उल्टे, दो जाली हमारी डल चुकी है। उल्टी सिलाई में जो जैसा फंदा है वैसे ही दिखेगा, जैसे वैसे सीधे दिख रहे हैं तो सीधे बना लेंगे। एक, दो, तीन और ये चार, ठीक है। यहाँ पर ये उल्टा दिखाई दे रहा है ना, ये जाली वाला आ गया, तो जो उल्टे फंदे वो उल्टे, जो डिजाइन के हैं जाली के हैं वो सारे हमारे उल्टे हैं। ये देखिए ये भी उल्टा और ये, ठीक है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात फंदे हमारे पहले पाँच थे, अब सात हो गए। और ये देखिए उनको पीछे किया और यहाँ हमारे पांच फंदे। इस तरीके से जो जैसा दिखाई दे रहा है उसे उल्टी तरफ से हमने वैसा ही बनाना है। धीरे धीरे कम हो जाएगा। ये देखिए ये भी सीधा हमारे। अब ये जो फंदे उल्टे हैं उन्हें उल्टा बना लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात फंदे हमारे ये उल्टे हैं। लास्ट के चार फंदे वो सीधे। तो ये हमारी डिज़ाइन की चार सिलाइयाँ पूरी हो गई है। ये आठ सिलाइयों का डिज़ाइन है। देखिए अब आपको डिज़ाइन दिख रहा होगा, शुरू हो गया जैसे हमारा। तो ये चेन इधर जा रही है, एक इधर जा रही है, तो यहाँ पर हमने ऐसे बनाना, यहाँ पर हमने ऐसे बनाना है। तो देखिए हमारा डिज़ाइन इस तरीके से दिखने लग गया। अब हमारे डिज़ाइन की पांचवी सिलाई है। पहले हमने यहाँ पर पांच बुने, फिर चार, अब हम यहाँ पर तीन बुनेंगे। एक, दो और ये तीन, तीन फंदे बुन लिए। अब ये देखिए उल्टा है, ये चेन स्टिच जारी, इसको इसके साथ में घटा, मतलब दो का एक करना, एक ये फंदा और एक ये फंदा, इसको हमने पीछे की तरफ से ऐसे, यानी कि ऐसे नहीं करना, इस तरीके से करना है। तो उससे पहले हमें धागे को पीछे ले जाना है क्योंकि हमने सीधा बनाना है। तो ये हम दो का एक कर देंगे जब हम दो का एक कर देंगे तब हमें उनको आगे लाना है, क्योंकि यहाँ पर एक दो जाली डली है, अब हम तीसरी जाली यहाँ पर डाल रहे हैं। और यहाँ पर हमारा एक सीधा बुना, दो तीन चार और ये पाँच, पाँच फंदे हमने बनाए। पहले एक बनाया था, फिर तीन, क्योंकि एक एक बढ़ गया था, फिर बढ़ा हमारा, तो यहाँ पर हमारे पाँच फंदे हो गए। पाँच फंदे बुनने के बाद हम उनको आगे करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमारी फिर से तीसरी जाली डलनी है और ये चेन स्टिच इस तरीके से जा रही है। तो यहाँ पर फंदे को ऐसे उठाकर ऐसे बदल देना है। अगर आप इस तरीके से बना लोगे तो आपका यहाँ पर क्रॉस आ जाएगा, ये चेन सीधी नहीं जाएगी, इसलिए हम इसे इस तरीके से पलट देते हैं। और फिर यह साथ में जो उल्टा फंदा एक ये और एक ये, दो का एक, इस तरीके से हम ऊन आ गए तो यहाँ से जाली आ गई, तीसरी जाली डल गई, फिर उनको आगे करेंगे। और ये बीच में जो फंदे हमारे पहले सात थे, फिर पाँच, अब हमारे एक दो और ये तीन, क्योंकि यहाँ पर ये जो उल्टा फंदा वो इसके साथ में घट जाएगा, तो उनको पीछे करेंगे। और ये इस तरफ हमारा यानी कि एक डायरेक्शन ऐसे एक ऐसे है बस आपको ये दो का एक किया, फिर उनको आगे किया क्योंकि जाली डलेगी। और यहाँ पर जैसे यहाँ पर पांच फंदे हुए थे, यहाँ पर भी पांच हो गए हैं, एक दो तीन चार और ये पाँच, पाँच फंदे बुननी, फिर जाली के लिए आगे किया उनको और ये चेन स्टिच ऐसे उठाई और ऐसे कर दिया और ये दो फंदों का एक किया और उनको आगे किया और लास्ट में तीन फंदे उल्टा बना लेंगे और उल्टी तरफ से जो जैसा फंदा दिखाई दे रहा है उसे वैसे ही बना लेंगे। ये देखिए जो उल्टे दिख रहे हैं उल्टे, जो सीधे दिख रहे हैं सीधे, जैसे ये तीन फंदे सीधे दिख रहे हैं, ये इस तरीके से बनाकर फिर सीधी साइड आएंगे। तो देखिए हमारा डिज़ाइन इतना बन चुका है। अब हमारी ये छठी सिलाई पूरी हो गई, पांचवी पे हमने डिज़ाइन डाला, छठी उल्टी बनाई और ये सातवीं, और हमारी टोटल जो है आठ सिलाइयों का डिज़ाइन है। तो सातवीं सिलाई पे फिर से डिज़ाइन हम डालेंगे। तो ये देखिए एक दो तीन जाली डल गई है और डिज़ाइन में आप देखेंगे एक दो तीन चार जाली हैं, ठीक है। तो चार जाली हैं, तो चार जाली यानी कि हमारे डिज़ाइन की लास्ट है एक तरह से। उल्टी तो ऐसे ही बनेगी, सातवीं सिलाई जो हमारी ये लास्ट है डिज़ाइन की, ये देखिए ध्यान से। अब यहाँ पर तीन फंदे थे, अब हमारे दो फंदे उल्टे हो जाएंगे, एक और ये दो।
और ये दो ही रहेंगे ऐसे, सिर्फ हमने जब शुरू करना है बॉर्डर के बाद, जब भी हमारा ऐसे, बाकी हमारा यहाँ पर उल्टे उल्टे ऊपर तक सारे दो ही फंदे उल्टे रहेंगे, ये ध्यान रखना आपको बस। अब ध्यान क्या रहेंगे ही उल्टे दो। अब ये चेन स्टिच आ गई तो आपको पता ही साथ वाला उल्टा हमने उनको पीछे करना है और उसके साथ में ऐसे घटा देना है, ठीक है। ये अब आपको समझ में आ गया होगा। और जब हम दो का एक ऐसे करेंगे, चेन स्टिच इस तरीके से गई तो उनको आगे करेंगे, चौथी जाली हमने यहाँ पर डालनी है, तो ये हमने चौथी जाली डाल दी, एक फंदा बुन लिया, ठीक है। तो अब यहाँ पर हमने पांच बुने थे, अब हमारे सात हो गए, क्योंकि एक तो बुन चुके हैं, दो तीन चार पाँच छः सात। लेकिन हमने क्या करना है, यहाँ से हमारा दूसरा डिज़ाइन शुरू हो जाएगा सेंटर से, जो हमने ये बनाया था ना सेम यहाँ पर फिर से शुरू हो जाएगा। तभी हमारा डिज़ाइन ये देखिए एक के अंदर से एक ऐसे निकल रहा है ना, ऐसे निकलेगा। तो जब हम चौथी यानी कि सातवीं सिलाई बनाएंगे, चौथी जाली डालेंगे, जब ही हम सेंटर में भी जाली डाल देंगे। तो यही एक सातवीं सिलाई एक ऐसी है जिसमें हमारी दो बार मतलब कि जाली डलेगी या जो फंदे भी हमारे घटेंगे। एक फंदे हमने भी देखिए, मैं आपको फिर से यहाँ से थोड़ा हटा कर देती हूँ। यहाँ पर हमने दो का एक किया, ठीक है, फिर पीछे करा, एक फंदा कम हो गया और यहाँ पर अब जाली डालनी है इसलिए फिर उनको आगे किया और यहाँ पर हमारी जाली डल गई, ठीक है, ऐसे किया ना। अब देखिए यहाँ का सेंटर का फंदा आपको ऐसे देख लेना, ये सेंटर का फंदा है। एक पे यहाँ पर जाली डाल के एक बुन लिया सीधा, सातवीं सिलाई की बात हो रही है, यहाँ से सीधा एक सेंटर का फंदा है, तो इसके साथ के जो दो फंदे हैं इनको हमने दो का एक कर देना, क्योंकि ये डिज़ाइन फिर से शुरू कर रहे हैं। तो ये हमने दो का एक ऐसे किया, ठीक है, एक बार यहाँ किया, बीच में जाली डाली, फिर यहाँ पर किया। अब ये जो सेंटर का फंदा है इसे बुनेंगे, उससे पहले हम उनको आगे कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पर फिर से ये डिज़ाइन शुरू हो रहा है। सीधा बनाया, उनको आगे करके जाली हो गई, फिर उनको आगे करके यहाँ पर दूसरे दो का एक कर देंगे, ऐसे पलटा और ये दो का एक कर दिया। तो देखिए हमारा यहाँ पर डिज़ाइन शुरू हो गया है। और यहाँ चौथी जाली डालनी है, ठीक है ना। तो यहाँ पर दो का एक किया, एक फंदा ये सीधा बना लिया हमने और उनको आगे किया और यहाँ पर इस तरीके से वापस ऐसे किया और यहाँ दो का एक एक उल्टा देखिए यहाँ पर जाली डल गई और यहाँ पर भी हमारा घट गया और ये इसकी जाली यहाँ डल गई, इसकी जाली यहाँ डल गई और ये जो सेंटर में हमने दो का एक किया, यहाँ दो का किया, दोनों की सेंटर में जाली, यानी कि टोटल हमने यहाँ पर चार जालियाँ डाली, एक दो तीन चार, और चार बारी फंदे घटाएं, एक दो तीन चार। बस ये सातवीं सिलाई में ये काम है आपका। उनको आगे करेंगे और यहाँ पर हमारा एक फंदा उल्टा, ठीक है, एक ही रह गया ना, जैसे पहले सात थे, फिर पाँच हुए, फिर तीन हुए, अब यहाँ पर एक फंदा, एक फंदा लेके उनको पीछे करना। यहाँ पर एक ही चलेगा ऊपर तक, जैसे यहाँ दो चलेंगे यहाँ एक चलेगा। और ये डिज़ाइन यहाँ पर बना लेते हैं, सीधी चेन स्टिच है, यहाँ दो का एक किया, चौथी जाली के लिए उनको आगे किया और ये एक फंदा बुन लिया, जाली डल गई। ये सेंटर का फंदा है, यहाँ दो का एक किया, जैसे अभी किया था पीछे की तरफ से, क्योंकि दूसरा डिज़ाइन शुरू हो रहा है हमारा। उनको आगे किया, एक फंदा सीधा बना लिया, उनको फिर से आगे किया और ये एक और ये दो, इस तरीके से उनको ऐसे पलटा, ये दो फंदों का एक फंदा बना दिया। सेंटर में जाली आ गई ना दोनों तरफ, और यहाँ पर एक फंदा ही सीधा बना लेंगे और यहाँ पर चौथी जाली डलेगी। उनको आगे किया और इसको ऐसे पलट के दो का एक कर दिया, उनको आगे किया, लास्ट में दो फंदे उल्टे। ठीक है, यहाँ पर दो फंदे उल्टे, यहाँ दो फंदे उल्टे, सेंटर में एक फंदा उल्टा। बस आपको शुरुआत करनी, जब ऐसा डिज़ाइन बनेगा फिर आपका बीच में एक ही चलेगा, यहाँ दो चलेंगे, यहाँ दो चलेंगे। और ये हमारी सातवीं सिलाई पूरी हो गई डिज़ाइन की। उल्टी सिलाई ऐसे ही बनानी, जो फंदा जैसे दिख रहा है उसे वैसे ही बनाना है। ठीक है, तो ये डिज़ाइन हमारा बनके कुछ ऐसा तैयार हुआ है। यहाँ से सेम यहाँ पर हमने शुरू कर देना है सातवीं सिलाई में, और आठवीं सिलाई हमारी सेम, फिर हमारा डिज़ाइन सेम यहीं से जैसे शुरू होगा। तो देखिए जो आठवीं सिलाई है, यहाँ पर हमारे दो फंदे सीधे यहाँ पर आएंगे, सेंटर में एक ही आएगा क्योंकि एक यहाँ पर उल्टा रह गया था। और ये देखिए हमारा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह फंदे हमारे उल्टे पड़ते हैं। ठीक है ना, ये एक फंदा बीच में जो यहाँ से उल्टा था वो सीधा। ठीक है, तो जो जैसा दिखाई दे रहा है उसे वैसा ही बनाना है उल्टी सिलाई में। तो देखिए जब बॉर्डर बन जाएगा और आपका डिज़ाइन शुरू हो जाएगा और ये आठ सिलाई हम इस तरीके से बना लेंगे। उसके बाद जैसा भी हमने ऐसे बनाया ऐसा तो बनाना नहीं है, सिर्फ आपको आगे देखिए नहीं दिखाई दे रहा ना, सिर्फ आपको ये कलियां जो पत्तियां हमारी सीधी सीधी जाली वाली वही बनानी है। तो देखिए फिर से हमारा अब डिज़ाइन फर्स्ट रो शुरू होगी, डिज़ाइन हमारे यहाँ से शुरू हो गया है और यहाँ पर एक दो तीन चार जाली होगी, इसके बाद हमने जाली नहीं बनानी। तो देखिए कैसे करना है हमने, ये फंदे हमारे दो उल्टे रहेंगे अब हमेशा ऊपर तक, उनको पीछे करेंगे। अब देखिए जो सीधा अब यहाँ पर एक दो तीन जाली होगी ना, अब हमने यहाँ पर जाली नहीं डालनी, यहाँ पर डिज़ाइन बंद होएगा। एक सीधा बना लिया, जाली वाला फंदा भी हमने सीधा बना लिया, कोई दो का एक नहीं किया। जब एक दो और यहाँ पर ये जाली आ गई, ठीक है, ये सेंटर हो गया। तो यहाँ एक दो तीन हो गए, तो ये दो फंदे हमारे दो का एक होगा, यहाँ पर हमारा कुछ नहीं होगा, यहाँ सीधा चलेगा। इस जाली को आगे एक जाली अब दूसरी जाली, तो ये इस तरीके से दो का एक कर देना हमने यहाँ पर।
ठीक है, क्योंकि डिज़ाइन हमारा यहाँ से शुरू हो रहा है। फिर उनको आगे करेंगे सेकंड जाली के लिए और एक, दो और ये तीन, ठीक है ना। जैसे हमने पहले एक फंदा बुना था दोनों तरफ जाली, अब यहाँ तीन हो गई। जैसे हमने यहाँ से शुरू किया था अब सेम यहाँ पर हमारा रिपीट हो रहा है। उनको आगे करेंगे और इस फंदे को उठा के ऐसे पलट देंगे, यहाँ पर दो का एक कर देंगे और यहाँ पर एक जाली वाला भी सीधा बना लेंगे और इसको भी हम, क्योंकि हमारा यहाँ डिज़ाइन जाली जो है यहाँ ख़त्म हो गई, अब ये वाली जाली बननी शुरू हो गई। उनको आगे करेंगे, एक सीधा सेंटर में एक ही रहेगा अब उल्टा फंदा, उनको पीछे करेंगे और ये यहाँ पर जाली हमारी चार डल चुकी है, जैसे हमने यहाँ पर बंद कर दिया, यहाँ पर भी एक और ये जाली वाला फंदा दो और तीसरा जो हम यहाँ पर दो का एक कर देंगे। उनको आगे करेंगे, एक जाली है तो इसे एक दो तीन फंदे बुनेंगे, उनको आगे करेंगे और ये इस चेन को ऐसे पलट देंगे और यहाँ से दो का एक कर देंगे। दूसरी जाली है और ये सीधा बना लेंगे, जाली वाला भी और ये सीधा। उनको आगे किया, लास्ट के दो उल्टे, उल्टी तरफ से जो जैसा दिखाई दे रहा है उसे वैसा ही बनाना है। तो देखिए अब हमारी दो जाली होगी, तीसरी जाली यानी कि एक डिज़ाइन दो तीसरी चार, यानी कि सातवीं पर बस आपको ध्यान रखने वाली बात है। अब हम तीसरी जाली डालने के लिए क्या करेंगे, फिर से देखिए दो हमने उल्टे बनाने हैं तो उल्टे ही रहने जैसे मैंने बताया। उनको पीछे किया, ये देखिए चेन स्टिच जो आ रही है इसे हमने सीधा बना लिया। यहाँ पर हमारी जाली बंद हो गई थी। अब ये देखिए यहाँ पर शुरू हो गई ना, तो ये देखिए ये जो चेन स्टिच जा रही है इसके अगले वाला फंदा, इसको दो का एक कर देना है यहाँ पर इस तरीके से। तो आप देखेंगे यहाँ पर दो फंदे हो गए अब हमारे, और यहाँ पर जाली आ जाएगी। उनको आगे किया, एक दो तीन चार और ये पाँच, पाँच तक तो आपको बनाना होता है बस चौथी जाली में फिर उनको आगे किया, देखिए पाँच, फिर ये चेन स्टिच है, इसको उठाया ऐसे पलट दिया और पीछे वाला फंदा आगे वाला जो पलटा हुआ ये पीछे वाला दो का एक किया, जाली हो गई, घट गया और ये लास्ट का एक फंदा सीधा, इसे सीधा बना लेंगे। उनको आगे किया, बीच का उल्टा, उनको पीछे किया, यहाँ पर फिर दूसरा डिजाइन सीधा बनाया, यहाँ दो का एक किया, उनको आगे किया, यहाँ पर जाली डल गई, पांच फंदे, दो तीन चार और ये पाँच, उनको आगे किया, पलट दिया और ये एक दो और लास्ट में एक ही फंदा ये सीधा, उनको आगे करके लास्ट के दो फंदे और उल्टी सिलाई में जो जैसा फंदा दिखाई दे रहा है उसे वैसा ही बनाना है।
तो देखिए अब आपको डिज़ाइन दिख रहा होगा, ठीक है ना, इस तरीके से। बस जब भी आपका ऐसे बना, चौथी जाली आई फिर सेंटर से शुरू हो जाएगा। तीन जाली तक आपको इसी तरीके से प्लेन बनाना है, एक दो तीन जैसे पांच फंदे तक। जब आपकी सातवीं ये सात फंदे हो जाएंगे और यहाँ चौथी जाली डलेगी, जब आपको चार बार जाली डालनी पड़ेगी, यानी कि बीच में से डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। जैसे अब हमारी एक दो तीन जाली पर चुकी है, अब हम फिर से सातवीं सिलाई है डिज़ाइन की, तो ये उल्टे दो फंदे। तो चलिए हम इस पर शुरू करते हैं बनाना स्वेटर पे, ठीक है ना, क्योंकि ये हमारी देखिए एक दो तीन जाली डल चुकी है और चौथी जाली हम यहाँ पर अब शुरू करेंगे। तो इस स्वेटर पर ही हम देखिए हमारा बन रहा है। तो मैं आपको अब इस पर एक लाइन बनाना सिखा देती हूँ। और स्वेटर की जितनी लंबी आपकी वो लेंथ करनी है, आप स्वेटर की ये बना लीजिएगा और आपको डिज़ाइन की भी प्रैक्टिस कर लीजिएगा जब तक हम अपना भी स्वेटर थोड़ा बना लेंगे। तो ये देखिए पहले दो फंदे उल्टे हैं हमारे, जैसे हमने डिज़ाइन में बनाए थे, एक बना और ये दो, ठीक है। अब यहाँ पर ये देखिए एक दो तीन जाली है, ये दो फंदे हमारे सीधे हैं, उनको आगे किया और ये दो का एक कर लेना है, एक और ये दो, ठीक है ना। इन दो को इसी तरीके से घटा देना, दो का एक कर लेना है और ये चौथी जाली के लिए उनको आगे करना है। और ये हमने एक फंदा बना लिया जाली डाल के। अब देखिए सेंटर का फंदा ये रहा, इसके साथ के ये दो फंदे हमने इसी तरीके से फिर से दो का एक कर देना है। एक फंदा कम हो गया तो इसको पूरा करने के लिए फिर से हमें जाली डालनी पड़ेगी, उनको ऐसे किया और सेंटर वाला फंदा हमने सीधा बना लिया। फिर उनको आगे किया, क्योंकि एक इधर है तो एक इधर है, ये बस आपको पता चल ही गया होगा। और इसको हम इस तरीके से ये पलट देंगे और एक और ये दो, इसको हम बना लेंगे। तो ये हमारी सेंटर में डिज़ाइन शुरू हो गया जैसे ये, और यहाँ चौथी जाली हम डाल रहे हैं। ये एक फंदा बनाने के बाद में उनको आगे करेंगे और ये दो का एक कर देंगे इस तरीके से, और ये एक और जाली हो गई और यहाँ एक फंदा कम हो गया। तो देखिए हमारा सेंटर से शुरू हो गया और यहाँ पर हमारा ख़त्म हो गया। फिर इसी तरीके से सेंटर की तीन जाली हो जाएगी तो चौथी में ये डिज़ाइन डलेगा हमारा। उनको आगे किया, ये एक फंदा हमारा, फिर उनको पीछे किया, सेम डिज़ाइन रिपीट करना है, दो का एक किया, उनको आगे किया चौथी जाली के लिए एक फंदा बना लिया, फिर उनको सॉरी ये दो का एक किया क्योंकि सेंटर का फंदा है।
तो देखिए दो का एक किया, उनको आगे किया, सेंटर का फंदा बना लिया सीधा, फिर उनको आगे किया, फिर यहाँ से फंदा उठाया, ऐसे पलट दिया और दो का एक किया। सिर्फ आपको सातवीं सिलाई में इस तरीके से आपको दो जालियाँ डालनी पड़ती है। सीधा बनाया और चेन के साथ में पहले उनको आगे कर लेना, फिर इसको इस तरीके से दो फंदे लास्ट के यहाँ पर डिज़ाइन हमारा ख़त्म हो गया, ठीक है ना। यहाँ से शुरू हो गया। फिर इस तरीके से जैसे ही हमारी चौथी जाली आएगी फिर हमारी सेंटर से शुरू हो जाएगी, इस तरीके से डिज़ाइन बनता चला जाएगा। तो मुझे उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आया तो ये स्वेटर अभी हमारा बनना ही आगे है, फ्रंट भी बनेगा बैक भी, सभी में डिज़ाइन डलेगा। तब भी मैं बनाऊंगी, जब भी हल्का हल्का आपको समझाती रहूँगी। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है, डिज़ाइन अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Radhey Radhey.